पूरी उम्मीद थी हमारे सबी वरकर बहुत निराश हैं पार्टी को किस तरह से स्टेट में सीचा नहीं गया तालमेल नहीं रखा गया जो कौन लोग हैं जो जिम्यवार थे सब को साथ लेकर चलने के चुनाव के समय जरूर हमें लगा कि हमको सब को मिलकर चुनाव लड़ना चाहिए बहुत कुछ होते हुए हमने सारी चीज़ें ढखते हुए चुनाव लड़ा मिलकर चुनाव लड़ा निराशा जिनक है नतीजे हम सुबह तक हमें पूरी उमीद थी हमारे सबी वरकर बहुत निराश है क्योंकि इन्होंने जो दस साल सहा है कॉंग्रेस पार्टी के लिए इन्होंने खुन पसीना बहाया है आज जब ऐसा नतीज़ा आता है तो निराश हो जाते हैं सब निराशा जिनक बात है यह लेकिन अब हमको इन सब बातों को देखते हुए नए सिरे से आगे सोचना होगा क्योंकि जो यह अभी चल रहा है बिजनस as usual ऐसा तो नहीं चलेगा कहां हमारी कमियां रही हैं क्या कमियां रही हैं इसके बारे में देखना होगा कौन जिम्मेवार रहे पार्टी को किस तरह से स्टेट में सीचा नहीं गया तालमेल नहीं रखा गया जो कौन लोग हैं जो जिम्मेवार थे सब को साथ लेकर चलने के और पार्टी को एक डिखाने के और सब को बैलन्स आउट करने के वो भी बाते हैं स्टेट में क्या मेसेज गया है किस लिए लोग कॉंग्रेस की सरकार बनाते हुए पीछे हट गए हैं जो एक माहौल बनाया गाहुल जी ने वो इस माहौल को एकदम निगेट कर दिया खत्म कर दिया इसके लिए क्या कारण हुए ये सब बातें देखनी पड़ें मैं आप जो कह रहे हैं कि तालुमेल भी एक माहौल जो था वो तब सबस्कों कर नहीं रिजर नह पाया तो आप इस चीज को आप मांनते हैं शृवाती मंधन केहले आप मांनते हैं कि तालुमेल की कमी रही और यह बच़ए है बढ़ी बचश्ए है नेकिये ये हमने पहले से कहा था, आप जानते हैं कि मीडिया के सामने ये बाते हैं पहले हुई थे। चुनाओ के समय जरूर हमें लगा कि हमको सबको मिलकर चुनाओ लड़ना चाहिए बहुत कुछ होते हुए हमने सारी चीज़ें ढखते हुए चुनाओ लड़ा, मिलकर चुनाओ लड़ा लेकिन जिस तरह से उसके as a run-up election तक और election के दौरान बहुत सी बाते हैं, आज कहना अच्छा नहीं लगेगा ऐसे लगेगा कि हम पूर लूजर हैं, तो इस चीज़ को छोड़ें लेकिन आगे के लिए पार्टी को कैसे हम मजबूत करें और हमारे वरकर जो इतनी मेहनत करकर के दस साल बाद आज उमीद लगाए हुए थे कि हमारी सरकार होगी हमारी पूछ होगी और ऐसी सरकार से निजात मिलेगा आज उनकी सारी उमीदों पर जो पानी फिरा है उसके लिए बहुत दुख होता है, निराशा होती है पर हमारा वरकर निराश हुआ है, हताश नहीं हुआ आगे के लिए हम सब मिलकर कॉंग्रेस पार्टी को फिर समस्खे रिसक्स करने की बात की और क्या लगता है कि ये हाई कमांड अब देखेगा योगी हाई कमांड को ये देखना चाहिए कि क्या हुआ और अब चौर्टी हाई कमांड हर पहलो में जाकर देखेंगे कि क्या हुआ है, किसके कहां क्या कमी रही और क्यों ऐसा नतीज़ा है